हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है निशा और आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ एक बहुत ही खास टॉपिक के बारे में, जिसमें मैं बात करने वाली हूँ कि postpartum depression को होम रेमेडीज से कैसे दूर किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, ये पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है। दोस्तों मैंने जहाँ तक कि मैंने नोटिस किया, लोगों ने, नई माओ ने, जिनको भी ये postpartum depression होता है, उन लोगों ने ये चीज रिकॉग्नाइज करना शुरू कर दिया है कि हाँ, they are मतलब they are suffering from this problem. But problem ये है कि जो उसकी थेरेपी है, जो डॉक्टर के पास जाना है, मेडिसिन मेडिसिन लेना है, उस चीज के लिए वो लोग रेडी नहीं हो पा रहे हैं, कह सकते हैं, या तो फिर लोगों को ये चीज समझा नहीं पा रहे, अपने इन लॉज को नहीं समझा पा रहे हैं, अपने पार्टनर को नहीं समझा पा रहे हैं, या फिर हेजिटेट हो रहे हैं, अशेम हो रहे हैं। दोस्तों ये एक ऐसी चीज है जिसमें आपको अशेम होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, बहुत ही कॉमन है। बहुत सारी मदर्स जो है इस प्रॉब्लम से गुजरती ही गुजरती हैं ड्यू टू हार्मोनल चेंजेस, ठीक है। तो इसमें बिल्कुल भी अशेम होने की जरूरत नहीं है। और अगर आपको ऐसा लगता है कि मैं अपने इन लॉज को ये चीज नहीं समझा पा रही हूँ, या तो मैं अपने पार्टनर को ये चीज नहीं समझा पा रही हूँ, तो आप ये, मैं आज पांच चीजों के बारे में आपको बताऊंगी जिससे आप घर में ही अपना जो कह सकते हैं, अपना जो postpartum depression है उसको कम कर सकते हैं, उसे खत्म कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, सो चलिए फिर शुरू करते हैं। होप ये वीडियो आपको लाइक, आपके लिए हेल्पफुल होगा। ठीक है, सो पहला जो सबसे पहला जो मेरा आपको बताने का जो चीज रहेगा वो है ग्रीन टी। दोस्तों ग्रीन टी जो है एक बहुत ही अच्छा बेस है postpartum depression को घटाने का और उसे हटाने का भी। जैसा कि हम सब जानते हैं कि आफ्टर प्रेगनेंसी ज्यादातर मॉम का ये कंसर्न भी होता है कि उनको जो वेट लूज होता है उसमें प्रॉब्लम होती है। वेट लूज करने में बहुत ज्यादा मॉम जो है वेट गेन कर चुकी होती है, that's why. तो ये जो ग्रीन टी है ये एक तो वेट लूज में भी बहुत ज्यादा काम आएगी आपको, दूसरा ये depression कम करने में बहुत ज्यादा काम आती है, क्योंकि ये हमारे शरीर में एक बहुत अच्छी स्फूर्ति लेके आती है जिससे हमें एक चीज दूसरी चीजों के लिए मोटिवेट होते हैं। तो एक ग्रीन टी बहुत अच्छा ऑप्शन है। दूसरा है फॉलिक एसिड। अपनी डाइट में फॉलिक एसिड का ज्यादा यूज करें। फॉलिक एसिड दोस्तों यूज करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब कौन कौन सी चीजों में फॉलिक एसिड पाया जाता है? फॉलिक एसिड मतलब विटामिन बी बेस जितनी भी चीजें हैं, लाइक लीफी वेजिटेबल्स हो गए, फिर बीन्स हो गए, ठीक है, जो ग्रीन वेजिटेबल्स हैं वो हो गए, ठीक है, इन सब चीजों में फॉलिक एसिड पाया जाता है। तो आप ऐसी चीजें अपने डाइट में शामिल कीजिए, बहुत अच्छा फील आपको आएगा, ठीक है।
चौथा है लाइट थेरेपी। लाइट थेरेपी कह सकते हैं बहुत ज्यादा इस टाइम पे बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि हम एक कमरे में ही बंद रहते हैं पूरे के पूरे दिन, आ, क्योंकि ड्यू टू कोरोना हम सब जानते हैं बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है बाहर निकलने में। बट I suggest कि आप बाहर ना निकले तो अपने घर की छत पे भी जा सकते हैं। छत पे जाके कुछ नहीं तो सिर्फ आधा घंटा आधा घंटा सनलाइट में अपना एक शाम के टाइम पे या फिर सुबह के टाइम पे जब भी आपको टाइम मिलता है, आप अपने बेबी को भी साथ में छत पे लेके जा सकते हैं अपने घर की, थोड़ी देर के लिए, आधे घंटे के लिए आप जाएं और थोड़ा सा रिलैक्स हो, वो खुद के साथ होता है ना मी टाइम एक बिताएं, बहुत ज्यादा इस चीज से बहुत ज्यादा आपको राहत मिलेगी। जो कुछ नेगेटिविटीज जो हमारे दिमाग में आती है ना, वो चीज भी इससे दूर होगी। उसमें क्या होगा, आधा घंटा जो होगा वो आप अलोन स्पेंड करेंगे, या तो आप बच्चे सो रहा हो तब जाके ऊपर जाके और अपना टाइम स्पेंड कर सकते हैं, या तो फिर आप बच्चे को साथ में लेके जाके भी कर सकते हैं अगर थोड़ा बड़ा बच्चा है तो, ठीक है। और हाँ, चार, चार चीजें हो गई, तीन चीजें हो गई। चौथी चीज है डार्क चॉकलेट। दोस्तों डार्क चॉकलेट बहुत ज्यादा अच्छी होती है खाने में, आ, कह सकते हैं खाने में थोड़ी कड़वी लगती है बट ये बहुत अच्छा स्रोत है, वेट लूज करने में भी ये बहुत फायदेमंद होती है। दूसरा, ये हमारे जो स्ट्रेस है, हमारा जो depression है, उसको कम करने में भी बहुत ज्यादा इफेक्टफुल होती है। पांचवी जो बहुत ही इजी चीज है दोस्तों, बनाना। बनाना हमको, हमारा माइंडसेट है कि बनाना से वेट गेन होता है, बनाना से वेट गेन होता है। ऐसा ज्यादातर देखा गया है कि अगर आप ब्रेकफास्ट में एक बनाना ले लें दूध के साथ में या फिर ग्रीन टी के साथ में, या फिर अगर आप चाय प्रीफर करते हैं तो उसके साथ में भी आप अगर एक ब्रेकफास्ट में बनाना लेते हैं तो that is very okay. Depression से लड़ने के लिए बहुत ही अच्छी चीज है ये, ठीक है। अब लास्ट में मैं बात कर लेती हूँ कि आपको depression से लड़ने की मैंने चीजें, होम रेमेडीज बता दी। आपको इस चीज से सबसे पहले बाहर आने के लिए सबसे पहले जो जरूरी चीज है वो है आपको खुद को रेडी करना है कि हाँ मैं ठीक हो सकती हूँ। ये एक कॉमन चीज है जो हर मॉम में, ज्यादातर मॉम में ये चीज होती ही होती है। सो इसके लिए मुझे डरने की जरूरत नहीं, मुझे अशेम होने की जरूरत नहीं, मुझे किसी को ऐसे को बताने की जरूरत नहीं जो मुझ पे हंसे, जो मुझे पागल बोले, ऐसा कुछ वो नहीं होता, कोई पागल नहीं होता, ठीक है। ये एक प्रॉब्लम है जो नॉर्मली हर माँ को झेलनी पड़ती है, ज्यादातर मॉम्स इस चीज से गुजरती हैं, ठीक है दोस्तों। होप आपको ये वीडियो लाइक होगा और अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करें। Thank you so much.